Modern Baba को subscribe करें और बेल आइकन दबाएं ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दुनिया में कई प्रकार के इम्प्लांट्स आपने सुने होंगे, eye ball implants, magnetic implants, deep chest piercing वगैरह वगैरह। पर चीन में हाल ही में दुनिया का सबसे पहला ब्रेन इम्प्लांट हुआ है। आखिर ये कैसे हुआ, जानते हैं Modern Baba के इस वीडियो में। दुनिया में एक पुरानी कहावत है, truth is stranger than science fiction. चीन में वैज्ञानिकों ने नशेड़ियों के ऊपर दुनिया की पहली deep brain stimulation का क्लिनिकल ट्रायल शुरू कर दिया है। इस पूरे वीडियो को समझने के लिए सबसे पहले हमें कुछ चीज़ें समझनी होगी। पहला है इम्प्लांट। बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर में अगर कुछ कमी रह गई हो तो उस कमी को पूरा करने के लिए इम्प्लांट का इस्तेमाल किया जाता है। ये इम्प्लांट जनरली मानव निर्मित होते हैं, जबकि ट्रांसप्लांट में ओरिजिनल बॉडी पार्ट्स को ही अलग से लगाया जाता है। कई बार इम्प्लांट का इस्तेमाल इंसानी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। कुछ इम्प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं कम सुनाई देने वालों के लिए सुनने की मशीन, कम दिखाई वालों के लिए लेंसेज, हार्ट डिसीज़ वालों के लिए पेसमेकर जैसे इम्प्लांट्स यूज़ किए जाते हैं। इस Brain IMplant को करने के लिए मरीज़ की खोपड़ी में 2 छेद किए जाते हैं और 2 इलेक्ट्रोड्स दिमाग के गहराई में लगाए जाते हैं। इन इलेक्ट्रोड्स को कंट्रोल करने के लिए पेसमेकर जैसी डिवाइस होती है जो वायर से कनेक्टेड होती है। इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल पार्किंसन जैसी बीमारियों के लिए पहले से ही किया जाता है। हालांकि यह पहली बार है कि इसका इस्तेमाल नशे से निपटने के लिए किया जा रहा है। यह पहला परीक्षण मेथमफेटामिन नाम के बहुत ही खतरनाक ड्रग से उभरने के लिए शंघाई के रुइजिन हॉस्पिटल में हो रहा है। United States National Institute of Health database के मुताबिक दुनिया भर में सिर्फ 8 मरीजों पे ही इस तकनीक का परीक्षण किया जा रहा है। हालांकि ब्रेन सर्जरी को लेके china का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं रहा है, पर इन 8 में से 6 क्लिनिकल ट्रायल china में हो रहे हैं। इसकी वजह से ये deep brain stimulation रिसर्च का एक हब बन गया है। DBS के पहले पेशेंट का नाम यान है। ये मेथमफेटामिन 2011 से ले रहे हैं, जब से इनके बच्चे का जन्म हुआ है। नशे की लत में ये जुए में 1 करोड़ से भी ज़्यादा रुपए गंवा चुके हैं। यह पूरा प्रोसीजर किसी साइंस फिक्शन मूवी से कम नहीं है।
और इसमें रिस्क भी बहुत ज़्यादा है। किसी पेशेंट को ब्रेन हैमरेज हो सकता है, झटके लग सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है या उसको एक बिल्कुल अलग से एक नई पर्सनालिटी मिल सकती है। पर यान का कहना है कि जैसे ही उनके दिमाग में इलेक्ट्रोड लगा वो बेहद एक्साइटेड हो गए। उसके बाद डॉक्टर ली ने उन्हें एक टैबलेट दिया जिससे वो मशीन को कंट्रोल कर सकते थे और वह मशीन उनके इमोशन को चेंज कर देता है। डॉक्टर ली के पास यह क्षमता है कि वो यान को खुश या चिड़चिड़ा बना सकते हैं सिर्फ टैबलेट में छोटा सा बदलाव करके। यान का कहना है मशीन जादुई है, डॉक्टर उसे एडजस्ट करके उसे खुश कर देते हैं और कभी नर्वस में सेट कर देते हैं तो यान नर्वस हो जाते हैं। यान ने अब पिछले 6 महीने से कोई ड्रग्स नहीं लिया है। china में DBS के लिए पेशेंट आसानी से मिल गए, पर यूरोप में पेशेंट्स को काफ़ी कन्विंस करना पड़ा और USA में तो नैतिक और वैज्ञानिक कारणों के वजह से इस प्रोसीजर को एक्सेप्ट ही नहीं किया गया है। पर अमेरिका में ख़तरनाक ड्रग्स का कंजप्शन को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इसका भी जल्दी शुरुआत वहाँ हो जाएगा। पिछले कुछ सालों में DBS से जुड़े रिस्क में कमी हुई है और फ़ायदे में इजाफा हुआ है। फरवरी में USA FDA ने DBS के लिए ट्रायल को मंजूरी दे दी है। इसका फोकस खतरनाक ड्रग से एडिक्ट को ही उबारने के लिए है। अमेरिका में ऐसा इम्प्लांट का खर्चा 60 से 70 लाख रुपए तक हो सकता है। china की स्ट्रिक्ट एंटी ड्रग लॉ ने बहुत से लोगों को मैंडेटरी ट्रीटमेंट के लिए फोर्स किया है। इसमें रिहेबिलिटेशन भी इंक्लूडेड है। china में बहुत से लोग इसमें इसलिए भी इंटरेस्टेड हो सकते हैं क्योंकि DBS के पहले उनके ब्रेन के एक हिस्से को निकाल दिया जाता था जिससे एडिक्शन होता है। आज भी china में कई लोगों को नशे से निपटने के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके ऑपरेशन करा के ब्रेन के कुछ हिस्सों को निकलवाना पड़ता है। इस बात का कई हॉस्पिटल फ़ायदा भी उठाते हैं और करोड़ों रुपए उनसे वसूल लेते हैं। और कई बार पेशेंट्स को मूड डिसऑर्डर, सेक्स ड्राइव की कमी और भूलने की बीमारी भी हो जाती है। DBS से किसी पार्ट को हटाया नहीं जाता, तो इसमें रिस्क उस प्रकार के नहीं है जैसा कि हार्ड पार्ट्स हटाने वाले में है। क्योंकि यह अभी रिसर्च स्टेज में है तो साइंटिस्ट को पता नहीं है कि इलेक्ट्रोड को कहाँ प्लेस करना है और इसके क्या प्रभाव होंगे। इस वजह से पूरी दुनिया में इसकी आलोचना भी हो रही है। इस वजह से साइंटिस्ट लोग भी दुविधा में हैं कि उन्हें ये रिसर्च करना चाहिए या नहीं। हालांकि यान का कहना है कि DBS के वजह से उसे एक बेहतर ज़िंदगी मिली है। दोस्तों, आज की ये जानकारी कैसी लगी और आगे आप किन टॉपिक्स में वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट करके बताएं। इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।